हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Reshma's Tasty Food चैनल में और आज हम बनाने वाले हैं टोमॅटो पुलाव। चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी।
टमाटर हमारे सेहत के लिए, स्किन के लिए बहुत ही हेल्दी है। तो यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के लाल टमाटर लिए हैं और इसे हमें चॉप करके मिक्सी के जार में डालना है। इसे पकाकर नहीं तो इसकी ऐसी ही पेस्ट बनानी है। तो चलिए अब मिक्सी में इसे पीस लेते हैं। स्किन के साथ ही मैंने पेस्ट बनाई है और पेस्ट हमारी रेडी है। यहाँ पर मैंने ली है एक कढ़ाई। अब चावल को ठंडा होने के बाद हमें इस तरह से इसे हाथों से सेपरेट करके रख देना है। कढ़ाई में हमें डालना है तेल। अगर आपको घी पसंद है तो आप घी भी डालिएगा। तो मैंने एक टेबलस्पून इतना तेल और आधा टेबलस्पून इतना घी डाला है। अब इसमें हम जीरा डालेंगे हाफ टी एस पी इतना। और जीरे का कलर चेंज होने के बाद हम इसमें डालेंगे करी लीव्स। करी लीव्स की स्मेल टेस्ट तेल में अच्छे से मिल जाने के बाद इसमें हम डालेंगे टमाटर की पेस्ट। इसे लो गैस की फ्लेम पर ही हमें रखना है क्योंकि इसे तेल छूटने तक हमें पकाना है। तो अगर आप गैस की फ्लेम हाई कर देंगे तो टमाटर जल्दी से जल जाएगा। यह हाफ टी एस पी इतना कटा हुआ जिंजर अदरक है, काट कर ही लीजिएगा, पेस्ट मत लीजिएगा। हाफ टी एस पी से वन टी एस पी इतनी लाल मिर्च के पाउडर आप स्वाद अनुसार डाल सकते हो, स्वाद अनुसार नमक। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो वन टी एस पी डालिएगा। वन फोर टी एस पी से थोड़ी ज़्यादा इतनी चीनी भी डालिए। इसे अच्छे से पकने के लिए रख दीजिएगा जब तक इसे तेल नहीं छूटता। तो देखिए यहाँ पर इसे अब तेल छूट चुका है, टमाटर बहुत ही अच्छे से पक चुका है। अब इसमें डालेंगे हम चावल और चावल को इतने अच्छे से मिक्स करेंगे कि टमाटर का सारा कलर हमारे चावल को लग जाए। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत ही टेस्टी ऐसा ये पुलाव बनके तैयार होता है। तो ऊपर से आप चाहो तो फिर से इसे धनिया से गार्निश कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिएगा, इसे एक मिनट आप ढककर रखिएगा। ढककर रखने के बाद आपका ये टमाटर पुलाव बनके तैयार हो जाता है।
तो यहाँ पर हमारा tomato rice बनके तैयार है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नए रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।